आज है मंगलवार, आज तो घर पे एक भी टमाटर नहीं है। आज मैं बिना टमाटर का सब्जी बनाने वाली हूँ। हेलो दोस्तों, नमस्ते, आप सब कैसे हैं? मैं अच्छी हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ बिना टमाटर का सब्जी। आप में से बहुत लोग बिना टमाटर का सब्जी बनाते होंगे, पर मुझे से बिल्कुल नहीं हो पाता है। पर आज मंगलवार है तो इसलिए पराठा या रोटी बनता है, उसी के साथ प्लेन दाल या किसी सब्जी का भुजिया बना ले तो चलेगा। पर आज कच्चा नारियल है घर पे, इससे कुछ सब्जियां बना लूंगी। और क्या, फटाफट नारियल को फोड़ दिए। इस तरह से नारियल को पानी से धो लिया है और छोटा-छोटा टुकड़ा कट कर लिया है और इसको पेस्ट बना लिया है। और पहले ही मैं कुकर में आलू चढ़ा दिया था, वो पक चुका है, उसका प्रेशर भी चला गया। अब इसका छिलका उतार दूंगी। ये बहुत ही गर्म है, पर निकाल देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि लेट हो जाएगा। छिलका निकालने के बाद इसको कट कर लूँगी। और फ्रिज में कुछ सब्जियां पड़े हैं, वो है गाजर और फ्रोज़न मटर। ये सब एक प्लेट में रख लूँगी ताकि सब्जी बनाने में आसान हो सके। बाहर मिलने वाला फ्रोज़न सब्जी मैं यूज नहीं करती हूँ, ये किसी ने दिया था तो मैं यूज कर लिया है। और यहाँ मैं प्याज को चॉप कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ सब्जी बनाने के लिए कुकर का पैन लिया है, उसमें तेल डाली हूँ और कुछ मसाले डाली हूँ। उसके बाद इसमें जो चॉप करके रखा है प्याज वो इसमें डाल दिया है। उसके बाद इसको एक बार भून कर ये थोड़ा भूनना है, तब तक मैं दूसरा चूल्हा पे आपम बनाने के लिए आपम पैन रख लिया है और थोड़ा सा तेल डाली हूँ। इसको ग्रीस करके आपम बैटर डाल दे रही हूँ। ये मैं नाश्ता के लिए बना रही हूँ। इसको तो पहले ही बैटर में मिला लिया था, बच्चा को लंच बॉक्स में दे दिया था तो इसलिए नहीं दिखा पाई इसमें। यह प्याज भी भून गया है। इसमें मैं थोड़ा अदरक लहसुन के पेस्ट और थोड़ा सा थोड़ा सा नमक डालकर भून लिया है। उसके बाद थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि पैन के नीचे जल ना जाए। उसके बाद इसमें कुछ मसाला ऐड किया है, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और थोड़ा धनिया पत्ता मिलाकर थोड़ा सा भून के थोड़ा पानी ऐड करके ये भूनने के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दिया है। इसी के बीच में आपम भी एक तरफ पक चुका है, इसको पलट लूंगी। उसके बाद जो मसाला भूनने के लिए रखा हुआ है उसको एक बार मिलाकर जो सब्जी प्लेट में रखा है वो सब इसमें डालकर एक बार मिला के उसके बाद इसमें नारियल पेस्ट जो है वो इसमें डाल दूंगी और एक बार मिला के सब्जी के लिए जितना पानी जरूरत है उतना डाल दूंगी और थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करके और 10 मिनट पका कर इसको निकाल लूंगी। हमारा जो सब्जी है बिना टमाटर वाला बन चुका है। यह लंच बॉक्स के लिए सब्जी बन गया है और, और नाश्ता के लिए आपम और चटनी बन गया है। और मैं यहाँ पराठा बनाने के लिए आ गई हूँ। जल्दी से पराठा बन जाएंगे तो उसके बाद उसको ठंडा करके पैक कर लूँगी। आपम के साथ मैं बनाई हूँ मूंगफली की चटनी और लाल चटनी, बहुत ही अच्छा लगता है इसके कॉम्बिनेशन। आज जो मैं नारियल की सब्जी बनाई हूँ आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, सच में बहुत ही टेस्टी था वो। आप में से जितने लोग सवेरे बहुत जल्दबाज में रहते हैं वो लोग ज़रूर कमेंट कीजिए। यह मेरे पराठा भी बन चुका है, मैं अभी लंच बॉक्स पैक कर लूँगी। और दोस्तों आप बताइए ये व्लॉग आपको कैसे लगे हैं तो ज़रूर आप कमेंट करके बताइए।
यदि हमारा चैनल को पहले बार देखते हो अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। अब तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।